हेलो दोस्तों, मैं Vicky Gupta आप सबको स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel VK Gupta tutorials में। आज मैं आपके लिए RRB NTPC GROUP-D के लिए कुछ इंपॉर्टेंट मैथ लेकर आया हूं, ठीक है, जो इसी पे बेस्ड सवाल पूछे जा सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहला सवाल से। तो देखिए सबसे पहला सवाल क्या बोल रहा है। सबसे पहला सवाल बोल रहा है केंद्र सरकार ने तीन राज्य, ठीक है, तीन राज्य कौन कौन है, ए बी और सी, ठीक है। केंद्र सरकार तीन राज्य ए बी सी के बाढ़ राहत के लिए, बाढ़ राहत के लिए दो अनुपात तीन अनुपात चार के अनुपात में क्या किया, एक निश्चित राशि दी है, ठीक है। यदि सी को ए से 400 करोड़ रुपये अधिक प्राप्त हुआ, सी को ए से 400 करोड़ रुपये अधिक प्राप्त हुआ तो बी के हिस्से की राशि कितनी होगी, ठीक है। देखिए आप वीडियो को रोक कर बनाइए और उसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ठीक है। हम बनाते हैं, देखिए पहले सबसे रेशियो कितना दिया हुआ है, ए बी और सी, रेशियो दिया हुआ है दो अनुपात तीन अनुपात चार, ठीक है। कितना दिया हुआ है, दो अनुपात तीन अनुपात चार। अब आगे बोल रहा है यदि सी को ए से चार सौ रुपये, चार सौ करोड़ रुपये अधिक प्राप्त हुआ, यानी सी को ए से 400 करोड़ रुपये अधिक प्राप्त हुआ, ठीक है। देखिए सबसे पहले यहाँ तो रेशियो में अधिक कितना है, रेशियो में अधिक है दो, कितना अधिक है, ए का वैल्यू दो है और सी का वैल्यू चार है, तो रेशियो में कितना अधिक है, दो अधिक है। लेकिन सी को ए से 400 करोड़ रुपये अधिक प्राप्त हुआ, यानी दो का वैल्यू कितना है, चार सौ, चार सौ करोड़, ठीक है। दो का वैल्यू है 400 करोड़, तो एक का वैल्यू कितना हो जाएगा, 200 करोड़, कितना हो जाएगा, 200 करोड़। अब सवाल बोल रहा है तो बी के हिस्से की राशि कितनी होगी, ठीक है। तो बी से बी का राशि कितना है, थ्री, कितना है, थ्री, तो एक का वैल्यू 200, तो तीन का वैल्यू कितना हो जाएगा, 200 गुने थ्री यानी कि 600, ये मेरा आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखिए ए बी सी का रेशियो दिया हुआ था, ठीक है। उसके बाद सवाल बोल रहा था सी को ए से 400 करोड़ रुपये अधिक है, यानी सी का जो वैल्यू है ए से कितना अधिक है, दो अधिक है, तो दो का वैल्यू 400, तो एक का वैल्यू 200, तो तीन का वैल्यू 600, ठीक है। अभी यानी इसका ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा, इसका आंसर ए ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखते हैं, दूसरा नंबर सवाल। अब देखते हैं सवाल नंबर टू, ठीक है। देखिए सवाल नंबर टू बोल रहा है एक वृत्त का क्षेत्रफल 616 वर्ग मीटर है, कितना है, एक वृत्त का क्षेत्रफल जो है एरिया 616 वर्ग मीटर है, तो इसका व्यास यानी डी ज्ञात कीजिए। व्यास को हम लोग डी से डोनेट, डी से डोनेट करते हैं, ठीक है। तो व्यास ज्ञात कीजिए। सबसे पहले देखिए वृत्त, ठीक है, ये है मेरा वृत्त, ठीक है, ये है मेरा केंद्र, ठीक है।
केंद्र से परिधि पर खींची गई रेखा, ठीक है, केंद्र से परिधि पर खींची गई रेखा क्या कहलाती है? त्रिज्या कहलाती है, ठीक है। ये मेरा आर है, ठीक है। केंद्र से परिधि पर खींची गई रेखा त्रिज्या कहलाती है, ठीक है। आप कहीं भी खींचिए, कहीं भी केंद्र से खींचिए परिधि पर, ये मेरी त्रिज्या हो गया, ये मेरा त्रिज्या हो गया, ये मेरा त्रिज्या हो गया, कहीं भी, ठीक है, अनंत, यानी कि एक वृत्त में अनंत त्रिज्याएं बन सकती है, ठीक है। देखिए सबसे बड़ी त्रिज्या ये वाला होती है, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं? व्यास। क्या बोलते हैं? व्यास। ये आर हो गया, ये आर हो गया, तो डी बराबर क्या होता है? टू आर. क्या होता है? डी बराबर टू आर, यानी कि जो व्यास होता है वो त्रिज्या का दोगुना होता है। आप पढ़े होंगे व्यास त्रिज्या का दोगुना होता है। ये वृत्त केंद्र से परिधि पर कहीं भी खींची गई रेखा त्रिज्या कहलाती है, ठीक है। सबसे बड़ी त्रिज्या, सबसे बड़ा व्यास ये होता है, ठीक है। ये मेरा व्यास है, ये व्यास, ये व्यास, ठीक है, ये व्यास, सबसे बड़ी व्यास है ये वाला, ठीक है। जो केंद्र से होकर गुजरे, जो केंद्र से होकर गुजरती है ना, वो सबसे बड़ा व्यास होता है। जो व्यास होता है वो त्रिज्या का दोगुना होता है। देखिए यहाँ से यहाँ तक आर, फिर यहाँ से यहाँ तक R, R R two R, यानी कि व्यास, यानी कि जो व्यास है वो त्रिज्या का दोगुना है। तो देखिए सवाल बोल रहा था एक वृत्त का क्षेत्रफल 616 वर्ग मीटर है। सबसे पहले तो आपको वृत्त का क्षेत्रफल आना चाहिए। वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है? पाई आर स्क्वायर. क्या होता है? पाई आर स्क्वायर बराबर कितना दिया है? 616, ठीक है। पाई का मान बाईस बटा सात होता है, ठीक है। पाई का मान क्या है? बाईस बटा सात, आर स्क्वायर बराबर छः सौ सोलह। अब बाईस से छः सौ सोलह अट्ठाईस बार में कट जाएगा। कितना बार में? अट्ठाईस बार में, ठीक है। जब आर स्क्वायर बराबर अट्ठाईस गुने सेवन कीजिएगा तो कितना आएगा? आठ सत्ते छप्पन के छः, हाथ में रहा पाँच, सात दूनी चौदह, पाँच उन्नीस, यानी एक सौ छियानवे। जब आर है और स्क्वायर जब बराबर के उस साइड जाएगा तो क्या बैठेगा? अंडर रूट, ठीक है। देखिए जब भी आर स्क्वायर है, जब स्क्वायर के बराबर के उस साइड जाता है तो रूट चढ़ जाता है। क्या जोड़ता है? रूट, ठीक है। आपको पता होगा चौदह का स्क्वायर एक सौ छियानवे होता है, तो मेरा आर कितना निकल गया? चौदह, यानी कि त्रिज्या कितना निकल गया? चौदह, ठीक है। अब त्रिज्या जब चौदह निकल गया तब यहाँ पे पुट कीजिएगा चौदह चौदह अट्ठाईस। अब वो निकालना क्या है? व्यास। यहाँ व्यास का फॉर्मूला क्या है? डी बराबर टू आर, तो आर मेरा चौदह निकल गया, तो डी का फॉर्मूला क्या है? टू गुने चौदह यानी कि अट्ठाईस। आप ऐसे भी देख सकते हैं, ये आर हो गया, ये हो गया मेरा चौदह, ठीक है, ये हो गया मेरा चौदह, तो टोटल कितना निकल जाएगा? चौदह चौदह अट्ठाईस, यानी टोटल ब्यास कितना निकल गया? अट्ठाईस, यानी कि ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। सवाल को समझ गए होंगे। नेक्स्ट देखते हैं थ्री नंबर सवाल, ठीक है।
नेक्स्ट देखते हैं थ्री नंबर सवाल, ठीक है। देखिए थ्री नंबर सवाल क्या बोल रहा है, तीन श्रेणियों के कर्मचारियों को एक अनुपात दो अनुपात तीन के अनुपात में वेतन मिलती है, ठीक है। यानी तीन श्रेणी के कर्मचारियों को एक अनुपात दो अनुपात तीन के अनुपात में वेतन मिलती है, ठीक है। यदि उनके वेतन में क्रमशः यानी कि लगातार, ठीक है, पाँच परसेंट, दस परसेंट और पंद्रह परसेंट की वृद्धि की जाती है तो उनके वेतन का नया अनुपात क्या होगा, ठीक है। देखिए रेशियो दिया हुआ है एक अनुपात दो अनुपात तीन के अनुपात में वेतन मिलती है, लेकिन एक में पाँच परसेंट की वृद्धि हो रही है, दो में दस परसेंट और तीन में पंद्रह परसेंट की वृद्धि हो रही है, तो हमको नया अनुपात पूछ रहा है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले देखिए न्यू रेशियो निकालना है, क्या निकालना है, न्यू रेशियो, ठीक है। न्यू रेशियो निकालना है तो हमको क्या करना पड़ेगा, एक में कितना परसेंट वृद्धि करा, एक अनुपात एक में पाँच परसेंट। आपको पता होगा जब भी वृद्धि की जाती है तो सौ में जोड़ा जाता है, ठीक है। सौ में जब जोड़िएगा सौ, यानी कि अगर पाँच परसेंट वृद्धि करें तो एक सौ पाँच बटा सौ, ठीक है। बीस परसेंट एक सौ बीस, ठीक है। तीस परसेंट एक सौ तीस, चालीस परसेंट एक सौ चालीस, ठीक है। तो वो बोल रहा है कि पाँच परसेंट, एक में पाँच परसेंट, तो एक गुने एक सौ पाँच परसेंट बटा परसेंट आएगा तो नीचे हंड्रेड, ठीक है। फिर रेशियो, ठीक है ना, क्या रेशियो। अब देखिए दस परसेंट वृद्धि कर रही है, दस परसेंट वृद्धि बोले कितना में, दो में, यानी दो का दस परसेंट वृद्धि तो एक सौ दस बटा हंड्रेड, ठीक है। फिर कितना परसेंट, तीन रेशियो में तीन, यानी तीन का दस, एक दस परसेंट, तो एक सौ दस बटा हंड्रेड। ये मेरा जो कटेगा वो मेरा नया रेशियो आएगा। अब देखिए तीनों है सौ सौ, तो सौ ये तीनों में कैंसिल हो जाएगा सौ, ठीक है। अब देखिए एक सौ पाँच, एक में एक सौ पाँच मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई कीजिएगा तो पाँच, एक सौ पाँच, फिर रेशियो, ठीक है। दो ग्यारह दूनी बाईस, यानी कि दो सौ बीस रेशियो कितना हो जाएगा, सॉरी यहाँ पंद्रह परसेंट वृद्धि किया है ना, तो एक सौ पंद्रह बटा सौ होगा ना, ठीक है। क्या होगा, यानी डेढ़ सौ बटा एक सौ पंद्रह बटा सौ, ठीक है। पंद्रह परसेंट वृद्धि किया तो एक सौ पंद्रह बटा सौ, ठीक है। तो मल्टीप्लाई कीजिए, यानी पाँच तीन पंद्रह के पाँच, हाथ में रहे एक, आ, तीन एकम तीन, एक चार और तीन, यानी तीन सौ पैंतालीस, ठीक है। अब देखिए किसे से कट रहा है, पाँच से कटेगा, किसे कटेगा, पाँच से, इक्कीस पचे, ठीक है। अब देखिए पंचक बीस, ठीक है, फिर पंचक बीस यानी कि पैंतालीस, पैंतालीस पचे चौवालीस पचे, ठीक है, चौवालीस पचे एक सौ दो सौ बीस, ठीक है। फिर आएगा कितना, पाँच से काटिएगा तो छः पचे तीस और नौ पचे पैंतालीस, यानी कि इक्कीस चौवालीस उनहत्तर, यानी ऑप्शन देखिए किसी में है इक्कीस चौवालीस उनहत्तर, ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। सिर्फ वृद्धि करना बोल रहा था, कुछ नहीं था। एक में एक सौ पाँच, दो में एक सौ दस, तीन में एक सौ पंद्रह, बस रेशियो कैलकुलेशन कीजिए, आंसर आ जाएगा, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखते हैं, फोर नंबर सवाल, ठीक है।
नेक्स्ट देखते हैं फोर नंबर सवाल, ठीक है। देखिए फोर नंबर सवाल क्या बोल रहा है, फोर नंबर सवाल बोल रहा है एक समकोण त्रिभुज एक्स वाई जेड, ठीक है, क्या है, एक्स वाई जेड में कोण वाई पर समकोण है, ठीक है। यदि एक्स वाई बराबर कितना दिया हुआ है, टू रूट सिक्स, यानी एक्स वाई का वैल्यू कितना दिया है टू रूट सिक्स, और X Z minus Y Z का मान भी दिया हुआ है टू, ठीक है। तो sec x plus tan x का मान कितना होगा, ठीक है। देखिए बहुत ईजी सवाल है, इसको बिल्कुल अच्छे तरीके से कीजिएगा, ठीक है, बने रहिए अंत तक। देखिए सवाल बोल रहा है कि समकोण त्रिभुज एक्स वाई जेड है, सबसे पहले त्रिभुज बनाएंगे, ठीक है, त्रिभुज समकोण त्रिभुज, ठीक है। ये मेरा क्या है 90 डिग्री, आपको पता होगा, ठीक है। एक्स जो बीच वाला होता है ना उसको हमेशा 90 डिग्री लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे दिया हुआ है वाई समकोण है, यहाँ पे वाई समकोण है, एक्स वाई ये मेरा जेड हो गया, आपको पता होगा ये मेरा हाइपोटेनस है, ठीक है, यानी एक्स जेड मेरा हाइपोटेनस यानी कि कर्ण है, ठीक है। ये मेरा क्या हो गया परपेंडिकुलर यानी कि लंब, ये मेरा आधार हो गया, ठीक है। देखिए परपेंडिकुलर और जो बेस है ना वो चेंज होता है, हाइपोटेनस हमेशा फिक्स रहेगा, यानी कर्ण हमेशा फिक्स रहता है, लंब और आधार जो है बदलता रहेगा। अगर मान चलिए हम यहाँ पे थीटा ले लिए, ठीक है, यहाँ पे कोण अगर थीटा हो गया तो ये मेरा क्या हो जाएगा परपेंडिकुलर हो जाएगा, ये मेरा बेस हो जाएगा, ठीक है। अगर हम यहाँ पे ले लिए, ठीक है, देखिए अगर थीटा हम यहाँ पे ले लिए, अगर हम यहाँ पे थीटा अगर ले लिए तो ये मेरा कर परपेंडिकुलर हो जाएगा, ये मेरा बेस, यानी थीटा के सामने वाले कोण को, यानी थीटा के सामने वाली भुजा को क्या बोलते हैं परपेंडिकुलर यानी कि लंब बोलते हैं, ठीक है। तो देखिए सवाल क्या बोल रहा है, आप देखते हैं सवाल पे। सवाल बोल रहा है एक्स वाई जेड, ठीक है, एक समकोण त्रिभुज एक्स वाई जेड है, एक्स वाई का मान कितना दिया हुआ है टू रूट सिक्स, यानी एक्स और वाई का मान कितना दिया है टू रूट सिक्स दिया है, ठीक है। और X Z minus Y Z बराबर टू दिया है, यानी कि X Z minus Y Z बराबर टू है, तो sec x plus tan x का मान क्या होगा। आपको पता होगा पाइथागोरस प्रमेय, ठीक है, पाइथागोरस प्रमेय क्या बोलता है, पाइथागोरस प्रमेय क्या बोलता है वो देखिए, ठीक है। पाइथागोरस प्रमेय, पाइथागोरस प्रमेय बोलता है कि एच स्क्वायर बराबर होता है P square plus B square, यानी कि कर्ण कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर, ठीक है। ये मेरा पाइथागोरस प्रमेय बोलता है। अब देखिए सवाल बोल रहा है कि अगर हम, ठीक है, अब देखिए यहाँ पे जेड क्या है, यानी कि ये मेरा क्या हो जाएगा, ये मेरा एच है, तो एक्स जेड यानी कि कर्ण है ना, तो कर्ण हम ले लेंगे एक्स जेड, यानी कि एक्स जेड का होल स्क्वायर, ठीक है।
अब परपेंडिकुलर कौन है, ठीक है, यानी कि पी, पी का मान कितना दिया हुआ है, एक्स और वाई, ठीक है। तो देखिए एक्स वाई यानी एक्स वाई का मान कितना दिया हुआ है, डायरेक्ट हम यहाँ पर लिख देते हैं, परपेंडिकुलर एक्स वाई है तो टू का रूट सिक्स यानी टू रूट सिक्स का होल स्क्वायर, ठीक है। अब मेरा क्या हो गया, बी स्क्वायर यानी कि आधार, आधार क्या है वाई जेड, ठीक है, वाई जेड है तो वाई जेड हम का होल स्क्वायर, ठीक है। अब देखिए एक्स जेड का होल स्क्वायर, ये जो प्लस को है ना, प्लस में जो वाई जेड का होल स्क्वायर है बराबर की पर ई साइड लाइएगा तो माइनस वाई जेड का होल स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। क्या होगा, माइनस वाई जेड का होल स्क्वायर। अब इसको तोड़िए, जब टू रूट सिक्स का होल स्क्वायर कीजिएगा तो दो का स्क्वायर चार और रूट सिक्स का सिक्स यानी कि चौबीस आ जाएगा, छोचक चौबीस, यानी कि इसका मान कितना आ गया चौबीस। एक्स जेड का whole square minus Y Z का होल स्क्वायर बराबर चौबीस आ गया, ठीक है। अब देखिए आपको शायद एक फॉर्मूला पता होगा, फॉर्मूला ये है, यहाँ पर लिख देते हैं A square minus B square बराबर होता है A plus B into A minus B. क्या होता है, A plus B into A minus B, A square minus B square का फॉर्मूला होता है। अब देखिए X Z minus Y Z बराबर क्या टू दिया हुआ है, तो इसको हम तोड़ लेंगे, ठीक है, A square minus B square, तो A A square minus B square A plus B into A minus B, तो यानी कि एक बार जोड़ेंगे और एक बार घटाएंगे, X Z plus Y Z, ठीक है, उसके बाद X Z minus Y Z बराबर चौबीस। अब देखिए यहाँ पर किसी का मान वैल्यू दिया हुआ है, यानी कि X Z minus Y Z बराबर टू दिया हुआ है, ठीक है, X Z minus Y Z बराबर टू यहाँ पर अगर रखेंगे तो दो से चौबीस कटेगा बारह बार में, यानी X Z plus Y Z का मान कितना आ जाएगा, बारह आ जाएगा। कितना आ जाएगा, बारह। अब देखिए यहाँ ये आ गया और X Z minus Y Z बराबर टू है तो हम यहाँ पे डाल देते हैं X Z minus Y Z बराबर टू। अब यहाँ पे कैलकुलेशन कीजिएगा, प्लस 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 माइनस कट गया, यानी कि वाई जेड वाई जेड कट गया। अब यहाँ पे टू एक्स टू आ जाएगा, जुटेगा तो टू एक्स जेड बराबर चौदह, बारह दो चौदह, ठीक है। तो एक्स जेड का मान कितना आ जाएगा, सात, ठीक है, कितना आ जाएगा, जब एक्स जेड का मान सात आएगा, जब एक्स जेड का मान यहाँ सेवन रखिएगा तो वाई जेड का मान कितना आ जाएगा, पाँच, ठीक है। तो यहाँ पे वाई जेड का मान आ जाएगा पाँच, ठीक है, कितना आ जाएगा पाँच, यानी एक्स जेड का वैल्यू कितना आ जाएगा सेवन, एक्स जेड का वैल्यू कितना आ जाएगा सेवन, ठीक है। उसके बाद वाई जेड का मान कितना आ जाएगा, वाई जेड पाँच आ जाएगा। अब मेरा सब निकल गया, ठीक है। अब देखिए सवाल बोल रहा था कि sec x plus tan x का मान कितना होगा, ठीक है। देखिए यहाँ से sec x plus tan x का मान कितना होगा। अब आपको पता होगा कि सेक एक्स का मान कितना होता है, कॉस एक्स का बी बटा एच क्या होता है, कॉस एक्स का बी बटा एच, ठीक है। तो इसका उल्टा हो जाएगा एच बटा बी। देखिए कॉस थीटा बराबर क्या होता है, कॉस थीटा बराबर होता है ना बी बटा एच, तो इसका उल्टा हो जाएगा एच बटा बी, ठीक है। तो एच बटा बी, अब देखिए यहाँ पे, यहाँ पे एक्स दिया हुआ है, आपको ध्यान में रखना है, यहाँ पे थीटा यानी कि जो कोण लिया है वो एक्स है, तो एक्स के यहाँ पे एक्स कीजिएगा तो एक्स के सामने वाला क्या मेरा कहलाएगा, परपेंडिकुलर कहलाएगा, पी कहलाएगा, और ये मेरा बेस कहलाएगा, ठीक है। यानी पी का वैल्यू फाइव दिया है, ठीक है, क्या दिया है फाइव, और बी का वैल्यू टू रूट सिक्स, और एक्स का वैल्यू कितना है, एक्स जेड का मान सेवन है। तो कॉस थीटा बराबर बी बटा एच होता है, तो इसका उल्टा क्या हो जाएगा, एच बटा बी, तो एच कितना है सेवन है, यानी ये मेरा एच हो गया, तो एच का मान सेवन और बी का मान कितना है two root six, two root six plus, ठीक है, पी बटा बी यानी कि पाँच बटा टू रूट सिक्स, पी का वैल्यू कितना आ जाएगा, पी बटा बी यानी कि पाँच बटा टू रूट सिक्स। अब यहाँ पर जोड़ दीजिए तो क्या हो जाएगा, सात पाँच बारह, सात पाँच बारह टू रूट सिक्स, दो से छः बार में। अब देखिए रूट सिक्स से रूट सिक्स कैंसिल हो जाएगा, यानी कि रूट सिक्स से रूट सिक्स, जब रूट सिक्स गुने रूट सिक्स कीजिएगा तो सिक्स आएगा, ठीक है। तो यहाँ से रूट सिक्स से रूट सिक्स यानी सिक्स कट गया, तो मेरा आंसर कितना आ जाएगा, रूट सिक्स, ये मेरा आंसर, यानी कि ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। आप समझ गए होंगे, थोड़ा सा लंबा था लेकिन आपको इसमें कैलकुलेशन करना पड़ेगा, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखते हैं। आ, कितना नंबर सवाल, फाइव नंबर सवाल, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं फाइव नंबर सवाल, ठीक है। देखिए फाइव नंबर सवाल जो है ट्रेन से रिलेटेड है, ठीक है, यानी टाइम एंड स्पीड से है। देखिए सवाल बोल रहा है एक ट्रेन जो है 20 किलोमीटर प्रति घंटा की औसत गति से दिल्ली से गुजरात तक जाती है, ठीक है। यानी कि एक ट्रेन 20 किलोमीटर प्रति घंटा यानी एक घंटा में 20 किलोमीटर की औसत गति से दिल्ली से गुजरात जाती है और 30 किलोमीटर प्रति घंटा की औसत गति से वापस आती है, जाती है 20 किलोमीटर प्रति घंटा, आती है 30 किलोमीटर प्रति घंटा की औसत गति से, ठीक है। अब सवाल बोल रहा है तो इस यात्रा के लिए ट्रेन की औसत गति क्या होगी, किसकी औसत गति, ट्रेन की औसत गति, ठीक है। देखिए जब भी सवाल में दो चाल दिया हो, ठीक है, एक जाती है और एक आती है, दो चाल दिया हो और औसत गति पूछ रहा हो तो सिर्फ आंख बंद करके एक फॉर्मूला लगा दीजिए, ठीक है। यानी एवरेज स्पीड बराबर फॉर्मूला होता है, एवरेज स्पीड बराबर, ठीक है, एवरेज स्पीड बराबर जब भी दो, दो चाल दिया हो, टू एक्स वाई बटा एक्स प्लस वाई क्या होता है, टू एक्स वाई बटा एक्स प्लस वाई, ठीक है, यानी पहला चाल गुने दूसरा चाल बटा एक्स प्लस वाई। तो पहली चाल कितना है, टू गुने, ठीक है, बीस और दूसरा तीसरा चा, दूसरा चाल है तीस गुना तीस, और दोनों को जोड़ दीजिए, बीस प्लस तीस पचास। अब काट दीजिए जीरो से जीरो, पाँच से चार बार में, यानी कि चार दुनिया आठ आठ चौबीस किलोमीटर प्रति घंटा। यानी कि जो औसत गति है ट्रेन की कितनी है, चौबीस किलोमीटर प्रति घंटा। कितना है, चौबीस किलोमीटर प्रति घंटा। जब भी आपको दो चाल दिखे, ठीक है, एक बीस किलोमीटर प्रति घंटा था, एक तीस किलोमीटर प्रति घंटा, तो सिर्फ आंख बंद करके औसत गति एवरेज स्पीड फार्मूला लगा दिए टू एक्स वाई बटा एक्स प्लस वाई, उस पर कैलकुलेशन कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखते हैं, सिक्स नंबर सवाल, ठीक है, सिक्स नंबर सवाल देखते हैं। नेक्स्ट देखते हैं सिक्स नंबर सवाल, ठीक है। देखिए सिक्स नंबर सवाल बोल रहा है नौ सौ रुपये को ए बी सी में इस प्रकार विभाजित किया जाता है कि, ठीक है, ए की एक बटा दो राशि बराबर बी की एक बटा तीन राशि बराबर सी की एक बटा चार राशि है, ठीक है, तो ए बी सी को प्राप्त राशि रुपया में कितनी होगी, ठीक है, रुपया में ज्ञात कीजिए। नौ सौ रुपये को ए बी सी में इस प्रकार विभाजित किया जाता है कि ए की एक बटा दो राशि, यानी कि देखिए ए की एक बटा दो राशि यानी ए का एक बटा दो, यानी जब मल्टीप्लाई कीजिएगा तो ए बटा दो आएगा, कितना आएगा, ए बटा दो, बी सब बराबर है, क्या है, सब बराबर में है। बी की एक बटा तीन यानी कि बी, बी बटा तीन और बराबर सी की एक बटा चार यानी सी बटा चार। तो ए बी सी को प्राप्त राशि रुपया में कितना होगा, ठीक है। देखिए जब भी आपका जब जब मान नीचे आए ना, अब जब इक्वल रहे, बराबर रहे और ए बी सी दिया रहे, ठीक है, यानी कि दो रहे, ठीक है, जैसे कि जब मान नीचे रहे तो बस ए का वैल्यू कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा, यानी ए बी और सी का बस यहाँ पे रेशियो निकाल दीजिए, यानी ए का मान दो हो जाएगा, वही मान हो जाता है, ठीक है, और बी का मान थ्री हो जाएगा और सी का मान चार हो जाएगा। ए का मान कितना आ जाएगा दो, बी का मान तीन और सी का मान चार, क्या हो जाएगा, ए का मान दो, मतलब मान वही हो जाता है, ठीक है। अब देखिए सवाल बोल रहा था नौ सौ रुपये को एबीसी में विभाजित किया जाता है और एबीसी का रेशियो कितना आ गया, दो अनुपात तीन अनुपात चार, ठीक है, यानी कि जब इक्वल ए का मान कितना है दो और बी का मान तीन और सी का मान चार, ठीक है, ये तो समझ गए आप। अब देखिए अब तीनों को योग कीजिएगा तो कितना आएगा, चार तीन सात दो नौ, ठीक है, यानी नौ का वैल्यू कितना दिया है, ठीक है, देखिए यहाँ पे देख लीजिए नौ का वैल्यू दिया है, कितना दिया है, नौ सौ रुपया, ठीक है, यानी तीनों का योग का वैल्यू कितना दिया है, नौ सौ रुपया, तो एक का वैल्यू कितना आ जाएगा, सौ रुपया, ठीक है, यानी कि नौ सौ में जब नौ सौ में नौ से भाग कीजिएगा तो सौ ही आएगा, यानी कि यहाँ से देख लीजिए ये नौ का वैल्यू नौ सौ रुपया, तो एक का वैल्यू कितना आ जाएगा, नौ सौ बटा नौ यानी कि सौ रुपया, ठीक है। अब पूछ रहा है तो ए बी सी को प्राप्त राशि ज्ञात कीजिए, ठीक है, जब एक का वैल्यू सौ रुपया तो दो का वैल्यू कितना हो जाएगा, दो सौ रुपया, तीन का वैल्यू तीन सौ रुपया, ठीक है, और चार का वैल्यू चार सौ रुपया। तो कितना आ गया? दो सौ, तीन सौ और चार सौ, यानी ए का वैल्यू दो सौ, यानी ए का मान, ए का रुपया में कितना आ गया? दो सौ रुपया, बी का तीन सौ रुपया और सी का चार सौ रुपया, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखते हैं, सेवन नंबर सवाल, समझ गए होंगे, ठीक है, बहुत सिंपल था। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, सेवन नंबर सवाल। नेक्स्ट देखते हैं सेवन नंबर सवाल, ठीक है। देखिए सेवन नंबर सवाल क्या बोल रहा है, सेवन नंबर सवाल जो है टाइम एंड वर्क का है, ठीक है, बिल्कुल अच्छे तरीके से समझिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, बहुत भी आई है। सवाल बोल रहा है ए बी सी एक काम को क्रमशः दस, बारह, पंद्रह दिनों में पूरा करते हैं, ठीक है। ए बी सी यानी ए दस दिन में, बी बारह दिन में और सी पंद्रह दिन में काम को पूरा करते हैं। यदि ए बी और सी, ठीक है, काम शुरू करते हैं, यदि ए और बी और सी काम शुरू करते हैं, दो दिन बाद ए काम छोड़ देता है, दो दिन के बाद काम ए जो है काम छोड़ देता है, ठीक है, और अगले दो दिन बाद सी भी काम छोड़ देता है, यानी पहले ए छोड़ता है फिर उसके बाद सी छोड़ता है, ठीक है, तो काम कितने दिनों में समाप्त होगा, ठीक है, टाइम पूछ रहा है कि कितने दिनों में समाप्त हो जाएगा, ठीक है। देखिए सवाल बोल रहा है कि ए बी सी एक काम को क्रमशः दस बारह पंद्रह दिनों में पूरा करते हैं, यानी ए काम को दस दिन में करता है, ठीक है, दस डे, बी जो करता है बारह डे और सी जो है पंद्रह डे। ये मेरा दिन है जो दस दिन में करता है और बी बारह दिन में करता है और सी पंद्रह दिन में करता है। तीनों का एलसीएम लेंगे, क्या लेंगे? एलसीएम। जो एलसीएम लेंगे वो मेरा टोटल वर्क होगा, क्या होगा? टोटल वर्क, ठीक है, याद रखिए टोटल वर्क होगा। तो दस, बारह और पंद्रह का एलसीएम क्या होगा? सबसे पहले तो आप जानिए, हम आपको बता देते हैं कि जब भी आपको एलसीएम निकालना बोले तो देखिए जो सबसे बड़ी संख्या है, ठीक है, जो सबसे बड़ी संख्या है, इतनी सबसे बड़ी संख्या कौन है? पंद्रह। तो उसका पहाड़ा पढ़िए, पंद्रह का पंद्रह, पंद्रह तीस, तीस पैंतालीस, चौके साठ, साठ जो है तीनों से कट रहा है, देखिए दस से भी कट रहा है, बारह से भी कट रहा है, पंद्रह से भी कट रहा है, ठीक है, यानी कि इसका एलसीएम कितना आ जाएगा? साठ, साठ एलसीएम आ जाएगा। जो एलसीएम जो आता है वो सबसे क्या होती है, जो एलसीएम आता है वो टोटल वर्क होता है। क्या होता है? टोटल वर्क। ये जो मेरा साठ है वो टोटल वर्क है, ठीक है। अब देखिए तो ये किस किस एफिशिएंसी से करेगा, ये जो है जब डिवाइड कीजिएगा तो छः के एफिशिएंसी से करेगा, दस छक साठ, बारह यानी कि बारह पचे साठ और पंद्रह, पंद्रह छक साठ। ये जो मेरा निकलता है छः पाँच चार जो ये सब निकला है, ये एक दिन का काम है, यानी कि एक ये जो है एक दिन में छः काम करता है तो दस दिन में कितना करेगा? साठ काम करेगा। बी अगर एक दिन में पाँच काम करता है तो बारह दिन में कितना काम करेगा? साठ काम करेगा। अगर सी एक दिन में चार काम करता है तो पंद्रह दिन में कितना काम करेगा? पंद्रह छक साठ, ठीक है। तो ये जो मेरा निकला एक दिन का काम निकला, ये मेरा टोटल वर्क है, ठीक है। अब देखिए सवाल क्या बोल रहा है, अब आएगा खेल में मजा। सवाल बोल रहा है यदि ए बी और सी काम शुरू करते हैं, अब देखिए तीनों काम शुरू कर दिया, ठीक है, काम तीनों शुरू कर दिया है। अब दो दिन बाद ए काम छोड़ देता है, ठीक है, देखिए दो दिन बाद काम छोड़ दिया, यानी कि A plus B plus C काम शुरू किया, ठीक है। इफिशियंसी कितना है, छः पाँच ग्यारह और चार पंद्रह, ठीक है, यानी पंद्रह की एफिशिएंसी से काम कर रहा है तीनों, यानी और ए जो है दो दिन बाद काम छोड़ दिया, यानी कि दो दिन तक तीनों काम किया, ठीक है। जब दो दिन काम किया तो काम कितना समाप्त हो गया, तीस काम, ठीक है, यानी कि तीस काम जो है समाप्त हो गया, ठीक है। अब ए तो चला गया, अब बचेगा कौन, बी और सी, ठीक है। फिर उसके बाद बोल रहा है कि अगले दो दिन बाद सी भी काम छोड़ देता है, यानी कि दो दिन काम करता है, यानी कि बी और सी जो है ये भी काम करता है किस एफिशिएंसी से, पाँच और चार, यह पाँच चार नौ, ये भी दो दिन काम करता है, ठीक है। ये दो दिन काम तो किया शुरू में, फिर दो दिन काम किया, कौन करेगा, ये तो चला गया था, अब बी और सी करेगा। जब काम करेगा तो कितना काम, नौ दूनी अठारह काम, यानी कि अब अठारह काम समाप्त हो गया। अब सी भी चला गया, तो क्या बोला, दो दिन बाद सी भी काम छोड़ देता है, यानी दो दिन दोनों काम करता है, सी भी अब चला गया। अब सवाल बोल रहा है तो काम कितने दिनों में समाप्त होगा। अब काम कौन करेगा, अब सी भी चला गया, अब काम करेगा बी, कौन करेगा, बी, किस इफिशियंसी से, तो पाँच की इफिशियंसी से, ठीक है। काम टोटल कितना बचा, अब देखिए शेष काम यानी तीस काम समाप्त हो गया, अठारह काम समाप्त हो गया, टोटल काम कितना था, साठ था, तो शेष कितना बचेगा, देखिए शेष बचेगा साठ में दोनों को जोड़िए, तीस और आठ अठारह, तीस और अठारह अड़तालीस, माइनस अड़तालीस, यानी कि शेष काम कितना बचा, शेष काम बचा है बारह काम, ठीक है। शेष काम बचा बारह। अब करेगा कौन, चूंकि ए भी चला गया, सी भी चला गया, अब कौन करेगा, करेगा बी, ठीक है। अब करेगा बी, अब बी का एफिशिएंसी कितना है, पाँच, तो देखिए यहाँ पे बी करेगा, एफिशिएंसी कितना है, पाँच बटा बारह बटा पाँच, यानी कि इसको आप कटेगा नहीं तो तोड़ दीजिए, दो पूर्णांक दो बटा पाँच दिन में, यानी कि बी कितना दिन में कर देगा, दो पूर्णांक दो बटा पाँच दिन। अब क्या बोल रहा है, तो काम कितने दिनों में समाप्त हुआ। अब तो काम समाप्त हो गया, चूंकि ए भी चला गया था, सी भी चला गया, अब काम जो बचा काम था वो बारह काम बचा हुआ था, तो मेरा बी कर दिया, यानी कितना दिन में कर दिया था, दो पूर्णांक दो बटा पाँच। अब हमको समय पूछ रहा है तो टाइम कितना निकल जाएगा, देख लीजिए यहाँ पे टाइम निकाल देते हैं आपका, ठीक है, टाइम निकल जाएगा। सबसे पहले तो देखिए दो दिन काम किया था, ठीक है, तो ये चला गया था, दो दिन काम किया, फिर दो दिन काम किया था, समय पूछ रहा है कि कितना दिनों में समाप्त हुआ, तो फिर प्लस दो कर देंगे। अब फिर देखिए बी काम करता है इतना दिन में, दो पूर्णांक दो बटा पाँच, यानी कि प्लस दो पूर्णांक दो बटा पाँच, अब जोड़ दीजिए तो छः पूर्णांक दो बटा पाँच, यानी कि छः पूर्णांक दो बटा पाँच दिन में काम समाप्त हो गया, ठीक है। यानी कि कितना टाइम लगा, छः पूर्णांक दो बटा पाँच। देखिए ऑप्शन में किसमें है, तो ऑप्शन नंबर बी में है, ठीक है। तो ये मेरा आंसर हो जाएगा। समझ गए होंगे, हल्का था, थोड़ा सा दिमाग लगाना था। ए चला जाता है, फिर सी चला जाता है, फिर बी बचता है, तो शेष काम दो तीस काम हो गया, अठारह काम हो गया था, ठीक है। साठ में टोटल काम मेरा साठ था, आपको बता दिए तो शुरुआत में ही कि टोटल जो जो एलसीएम निकलता है ना, वो टोटल काम होता है, ठीक है। टोटल काम कितना हो गया था, साठ, ठीक है। तो अब तीस काम और अठारह, अड़तालीस काम हो गया था, साठ माइनस अड़तालीस बारह, बारह काम कौन करेगा, चूँकि ए और सी चला गया था तो बारह काम करेगा बी किसी एफिशिएंसी से, तो पाँच की एफिशिएंसी से, तो बारह बटा पाँच दो इतना दिन में समाप्त कर देगा। तो हमको टाइम पूछ रहा था, तो दो दिन तीनों ये काम किया, फिर दो दिन ये हुआ, फिर उसके बाद ये टाइम हो गया, तो, तो तीनों को जोड़ दीजिए तो छः पूर्णांक दो बटा पाँच दिन में काम समाप्त हो गया, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखते हैं, एट नंबर सवाल, ठीक है। नेक्स्ट है देखिए एट नंबर सवाल, ठीक है। देखिए एट नंबर सवाल क्या बोल रहा है, एट नंबर सवाल बोल रहा है एक समचतुर्भुज की भुजा की लंबाई पाँच सेमी है, ठीक है। एक समचतुर्भुज की भुजा की लंबाई पाँच सेमी है तथा इसके एक विकर्ण की लंबाई आठ सेमी है, ठीक है। तो समचतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या होगा, ठीक है। देखिए सबसे पहले समचतुर्भुज, ठीक है, जिसकी सभी भुजा समान हो, ठीक है, इसकी सभी भुजा समान हो, ठीक है। अब देखिए जब क्या बोल रहा है, एक समचतुर्भुज की भुजा की लंबाई पाँच सेमी है, जब सभी भुजा समान है तो ये पाँच होगा, तो ये भी पाँच, ये भी पाँच, ये भी पाँच हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए समचतुर्भुज में दो विकर्ण बनता है, ठीक है, कितना विकर्ण, दो विकर्ण। ये एक विकर्ण हो गया, पहला विकर्ण यानी डी वन, विकर्ण को डी से सूचित करते हैं डी वन, ये दूसरा विकर्ण डी टू, ठीक है। सॉरी टेढ़ा हो गया, देख लीजिए, ठीक है, मैनेज कर लीजिए, थोड़ा सा टेढ़ा है, ठीक है। ये हो गया डी वन, ये हो गया डी टू, ठीक है ना। तो बोल रहा है तो समचतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या होगा। अब देखिए इसमें पहले एक विकर्ण की जो लंबाई है वो आठ सेमी है, जो ये पहला विकर्ण कोई भी ले लीजिए, इसको हम डी वन मान लेते हैं, ठीक है। इसको हम जब डी वन मान लेंगे, ये तो मेरा केंद्र है, आपको पता होगा। तो ये टोटल जो है वो कितना है, आठ है, कितना है आठ, तो चार चार में डिवाइड होगा, ये चार हो जाएगा, ये चार हो जाएगा, कितना में डिवाइड होगा, चार चार में, ठीक है। और आपको एक ट्रिपलेट फार्मूला याद होगा, देखिए क्या है, थ्री का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर इक्वल टू फाइव का स्क्वायर, यानी तीन चार पाँच, ठीक है। देखिए तीन का स्क्वायर नौ प्लस चार का स्क्वायर सोलह बराबर पच्चीस हो जाएगा, पाँच का स्क्वायर पच्चीस, यानी ट्रिपलेट आपको याद होना चाहिए। तीन चार पाँच, तीन का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर बराबर पाँच का स्क्वायर। तो देखिए कहीं भी देख लीजिए, पाँच चार, यहाँ ये जो मेरा हो जाएगा, ये मेरा क्या हो जाएगा, ये मेरा थ्री हो जाएगा, क्या हो जाएगा, थ्री, ठीक है। अब ये जब थ्री हो गया, ये वाला आपको बताए थे ना, सम चतुर्भुज में दो विकर्ण होता है, ये पहला विकर्ण, ये दूसरा विकर्ण। पहला विकर्ण कितना दिया हुआ था, आठ दिया हुआ था, तो इसको हम चार चार में डिवाइड कर दिए, आधा आधा, चार चार। अब चार चार में डिवाइड किया तो ये मेरा चार, ये पाँच, तो ये मेरा तीन निकल गया, ठीक है, चूँकि ट्रिपलेट तीन स्क्वायर चार स्क्वायर पाँच का स्क्वायर होता है, ठीक है। अब देखिए जब ये तीन हो गया तो ये भी मेरा तीन हो जाएगा, ये वाला तीन हो गया ना, जब ये तीन है तो ये तीन, टोटल कितना हो गया छः, यानी डी वन कितना निकल गया, डी वन पहले से था कितना आठ था, यानी पहला विकर्ण आठ था और दूसरा विकर्ण डी टू था, कितना निकल गया तीन तीन छः। अब सवाल बोल रहा है कि समचतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या होगा, ठीक है। तो देखिए समचतुर्भुज का जो क्षेत्रफल होता है, समचतुर्भुज का जो क्षेत्रफल होता है का क्षेत्रफल हाफ गुने डी वन गुने डी टू, ठीक है, हाफ गुने डी वन गुने डी टू। अब देखिए हाफ डी वन का मान कितना दिया हुआ था, पहले से आठ दिया हुआ था, ठीक है। उसके बाद डी टू तो हम निकाले हैं तीन तीन छः छः, अब दूसरे काट दीजिए कितना बार में, चार बार में, छः चक चौबीस, यानी कि चौबीस सेंटीमीटर स्क्वायर। जब भी क्षेत्रफल वाला होता है, जब भी क्षेत्रफल में मान आएगा ना, वो सेंटीमीटर स्क्वायर में होता है, तो चौबीस सेंटीमीटर स्क्वायर, इसका आंसर कितना हो जाएगा चौबीस, ठीक है। चलिए नेक्स्ट सवाल देखते हैं, नाइन नंबर सवाल, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं नाइन नंबर सवाल, ठीक है। देखिए नाइन नंबर सवाल क्या बोल रहा है, एक आदमी दो मिनट तीस सेकंड में, एक आदमी जो है वो दो मिनट तीस सेकंड में 250 मीटर की दूरी तय करता है। कितना मीटर, 250 मीटर, ठीक है। तो किलोमीटर प्रति घंटा में उसकी गति क्या होगी, गति जो पूछ रही है वो किलोमीटर प्रति घंटा में पूछ रही है। देखिए सेकंड में दिया हुआ है और मीटर में है आपको, ठीक है। आपको पता होगा किलोमीटर प्रति घंटा बदलने के लिए अठारह बटा पाँच और मीटर प्रति सेकंड बदलने के लिए, ठीक है, पाँच बटा अठारह से गुना करते हैं। तो ये सवाल बोल रहा है कि एक आदमी दो मिनट तीस सेकंड में 250 मीटर की दूरी तय करता है, तो किलोमीटर प्रति घंटा में उसकी गति क्या होगी, या जो जो स्पीड पूछ रहा है वो किलोमीटर प्रति घंटा में पूछ रहा है। तो अब देखिए आपको एक फार्मूला पता होगा, फार्मूला आपको पता होना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला है। डिस्टेंस बराबर होता है स्पीड गुने टाइम। क्या होता है, डिस्टेंस बराबर स्पीड गुने टाइम। जब स्पीड और टाइम में मल्टीप्लाई कीजिएगा तो वो डिस्टेंस बना निकलेगा, यानी दूरी निकलेगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ से अगर हम स्पीड निकालेंगे तो डिस्टेंस बटा क्या हो जाएगा, डिस्टेंस बटा टाइम होगा। क्या होगा, डिस्टेंस बटा टाइम। डिस्टेंस मैंने कितना दिया हुआ है, 250 मीटर। कितना दिया हुआ है, यानी जो दूरी है वो 250 मीटर है, तो यहाँ पे पुट कर दीजिए 250। अब देखिए टाइम, टाइम हमको सेकंड में लेना है। यहाँ देखिए 30 सेकंड, 2 मिनट यानी 1 मिनट 60 सेकंड, 2 मिनट 120 सेकंड और ऑलरेडी पहले से 30 सेकंड था, तो 120 प्लस 30 150 सेकंड, यानी कि दो, देखिए एक मिनट जो है, एक मिनट कितना सेकंड, 60 सेकंड, दो मिनट कितना हो जाएगा, 120 सेकेंड, दो मिनट बीस सेकेंड, 120 सेकेंड, ठीक है, सेकेंड प्लस तीस सेकेंड ऑलरेडी पहले से था, तीस सेकेंड, टोटल कितना निकल गया, डेढ़ सौ सेकेंड, यानी टाइम कितना है मेरा, डेढ़ सौ सेकेंड। तो टाइम कितना लेना है, डेढ़ सौ सेकेंड, ठीक है। अब देखिए सवाल बोल रहा था किलोमीटर प्रति घंटा में उसकी गति क्या होगी, तो किलोमीटर प्रति घंटा में बदलने के लिए अठारह बटा पाँच से गुना किया जाता है। कितना, अठारह बटा पाँच से, कितना से, अठारह बटा पाँच। अब मल्टीप्लाई कर दीजिए, जीरो से जीरो काटिए, पाँच से तीन बार में, पाँच से पाँच बार में, ठीक है, पाँच से पाँच कैंसिल, तीन से छोटी अठारह, यानी कि कितना आ जाएगा, छः सिक्स किलोमीटर प्रति घंटा। ये मेरा आंसर है। कुछ नहीं था, स्पीड डिस्टेंस बराबर स्पीड में टाइम, स्पीड निकाली डिस्टेंस बटा टाइम, डिस्टेंस कितना हुआ था अढ़ाई सौ मीटर लिख दिए। और देखिए ये जो मिनट में है ना, मिनट को सेकंड में बदलिए, बी एक मिनट बराबर साठ सेकंड, तो दो मिनट बराबर एक सौ बीस सेकंड, और तीस सेकंड पहले से दिया हुआ था, दो मिनट तीस सेकंड यानी कि डेढ़ सौ सेकंड, तो डिवाइड कर दिए। और मीटर प्रति किलोमीटर प्रति घंटा में बदलने के लिए अठारह बटा पाँच से मल्टीप्लाई यानी गुना किया जाता है, तो टोटल कितना निकल गया, सिक्स किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखते हैं, दस नंबर सवाल और आज का लास्ट सवाल रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट है दस नंबर सवाल और आज का है लास्ट सवाल, ठीक है। देखिए बहुत अच्छा सवाल है, बहुत बिल्कुल अच्छे तरीके से देखिए। सवाल बोल रहा है, इसको हम ना ऑप्शन से करेंगे, बिल्कुल ऑप्शन से, कोई कैलकुलेशन नहीं करेंगे, सिर्फ ऑप्शन से करेंगे। सवाल देखिए, दो अंकों की एक संख्या के अंकों का योग नाइन है, ठीक है। दो अंकों की एक संख्या के अंकों का योग नाइन है, अगर संख्या के अंकों की स्थिति अदल बदल दी जाती है, यदि संख्या के अंकों की स्थिति जो है अदल बदल दी जाती है, यानी अदल बदल दी जाती है, तो नई संख्या मूल संख्या से नौ अधिक होती है। यानी जब अदल बदल देंगे तो नई संख्या से मूल संख्या नौ अधिक होती है, ठीक है। तो मूल संख्या क्या थी, ठीक है, यानी कि मूल संख्या, मूल संख्या क्या मतलब जो संख्या दी जाती है और जो हम लोग संख्या बनाते हैं ना वो नई संख्या होती है। जो संख्या दी जाती है, दे, ऑप्शन जो पहले से दिया जाता है वो मूल संख्या होता है, और जो हम लोग संख्या बनाते हैं नई संख्या, वो नई संख्या होती है। तो देखिए सबसे पहले दो, दो अंकों की एक संख्या के अंकों का योग नाइन है, तो देखना है ऑप्शन में किसका नाइन है। देखिए इसका भी नाइन है, पाँच चार नौ, पाँच चार नौ, पाँच चार नौ, ठीक है। ये तो डी ऑप्शन होगा नहीं, ठीक है, यानी कि तीनों फुलफिल कर रहा है, यानी कि इसमें भी नौ है, इसमें भी नौ, नौ, नौ। अब देखिए आगे बोल रहा है अगर संख्या के अंकों की स्थिति अदल बदल दी जाती है, यानी जो संख्या दिया हुआ है इसकी स्थिति जो है ना अदल बदल दी जाती है, यानी कि चौवन है तो इसको हम पैंतालीस कर देते हैं, कितना कर देते हैं, यानी कि अदल बदल दे, यानी चार आगे कर देंगे पाँच, यानी कि पैंतालीस हो जाएगा। इसका क्या हो जाएगा, चौवन हो जाएगा, और इसका क्या हो जाएगा, छत्तीस हो जाएगा। अदल बदल दिए। अब आगे क्या बोल रहा है, तो नई संख्या जो है ना, जो नई संख्या बना ना, क्या बोल रहा है, जो नई संख्या बना मूल संख्या से नौ अधिक होनी चाहिए, यानी मूल संख्या से नौ अधिक होनी चाहिए। जो मूल संख्या है, देखते हैं अब किसका अधिक है नौ, तो देखिए ये चौवन है, पैंतालीस है, अधिक नहीं है, कितना अधिक है, ये तो कम है ना, ठीक है, अधिक होनी चाहिए, मूल संख्या से नई संख्या अधिक होनी चाहिए। अब देखिए ये चौवन है, ये ये सॉरी ये पैंतालीस है, ये चौवन है, ये देखिए अधिक है, कितना अधिक है, तो नौ अधिक है। तो वही तो बोल रहा था कि जो नई संख्या जो बनी है मूल संख्या से नौ अधिक होनी चाहिए, तो मूल संख्या से नौ अधिक है, यानी कि ऑप्शन नंबर मेरा क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। ठीक है, तो क्या था, मूल संख्या क्या थी, तो पैंतालीस थी, ये मेरा आंसर हो जाएगा। समझे कि नहीं, फिर से एक बार देख लीजिए। दो अंकों की संख्या के अंकों का योग नौ होनी चाहिए, यानी कि जोड़ने पर नौ आनी चाहिए। ये भी नौ आ रहा था, ये भी नौ, ये भी नौ, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, अब मूल संख्या जो है ना अदल बदल दिए, तो ये चौवन था तो इसको पैंतालीस कर दिए, ये पैंतालीस था तो बस संख्या को पाँच आ गया और चार, उसके बाद चौवन, ये तिरसठ था तो छत्तीस कर दिए। अब जो संख्या बना है वो मूल संख्या से नौ अधिक होनी चाहिए। तो ये जो मूल संख्या था, ये जो नई संख्या बनी है, इससे नौ अधिक होनी चाहिए। तो देखिए नौ अधिक है नहीं ना, ये तो कम है ना। देखिए पैंतालीस में ये चौवन अधिक है नौ, और ये तो कम है, ये तो होगा नहीं, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ठीक है, चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। और एक बात और, अगर आप वीडियो पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा और इस वीडियो को जरूर दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।